अस्सलाम अलेकुम नाजरीन में हूँ आपकी अपनी जरीना यूटूब चैनल पर जरीना खातुन सोफलार में आज हम आपके लिए लेकर आए हैं मतन कड़ाई उसके लिए मतन मैंने लिया है डेड़ पाओ ओईल मैंने लिया है ये चोटे वाले तीम चम्चे ओईल गर्म होने पर हम सबसे पहले मतन को भून लेंगे ओईल हमारा गर्म हो चुका है अब हम इसमें मतन की भूनाई करेंगे मतन की भूनाई हम जब तक करेंगे तब तक इसका कलर चैन ना हो जाए देखें मतन हमारा माशालला से भून चुका है अब मैंने इसमें दो गिलास पानी डालकर गलने के लिए रख दिया है क्योंके मटन देर से गलता है इसलिए हम इसे गला कर एक बार और हल्की सी भुनाई करूंगी फिर इसमें मसाले अड़ करेंगे उबाला आ चुका है अब हम इसे हल्की आज पे गलने के लिए छोड़ देंगे मटन को हमने गलने के लिए रखा था मटन हमारा गल चुका है माशाआलला अब हम इसमें अद्रक लहसन और दही डाल कर इसकी अच्छी तरह से भुनाई करेंगे जही अद्रक लसन हमारा भून चुका है अब हम इसमें टमाट रेड करेंगे टमाट रों को हमने किसीख में डाल कर पूले पर सेख लिया था फिर इनका छिलका उतार दिया है और पीस लिए अब यह आसानी से गुन जाएंगे और जेड भी नहीं लगेगे अब हम इसमें सारे मसाले प्रेड कर देंगे आदा छमचा है हल्डी आदा चमचा उटा हुआ जीरह आदा चमचा उटजी काली मेर्च आदा चमचा णाओ तो यह ददनिया आदा चमचा अब नमक हजबे जाएका साब उथारी मिर्च तीन चार लीमू का रस दो चमचे मसाले हमारे सारे डल चुके हैं अब हम इसकी भुनाई करेंगे यह देखे नाजी माशालला मतन कड़ाई हमारी तैयार हो चुकी है भुनाई कर लिए अच्छी तरह से अब हम इसे उतार लेंगे यह देखे नाजीर माशालला मतन कड़ाई हमारी तैयार हो चुकी है अब हम इसमें थोड़ा सा पिसा हुआ जीरा पिसी हुई काली मिर्च, भरा धनिया, थोड़ा सा गरम मसाला डाल लेंगे अगर आपको पसंद है तो मतन कड़ाई की हमारी रेसिपी अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें कमिट में जरूर बताएगा कैसी लगी आज की हमारी मतन कड़ाई की रेसिपी मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, अल्ला हाफिज झाल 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 झाल